एडवांस का पेपर अगर आप क्रैक कर लेते हैं तो आपके आईआईटी के जो दरवाजे हैं वो खुल जाते हैं। आपका जो एडवांस का पेपर होता है उसकी बेटा जो मार्क्स होते हैं वो फिक्स नहीं होते हैं। अगर 360 मार्क्स का पेपर आता है 2023 में तो आपको कितने मार्क्स पे आईआईटी मिल जाएगा? अभी तक के जो एडवांस के पेपर हुए थे 2022 का पेपर काफी ज्यादा हार्ड था। हेलो बच्चों, तो आप में से काफी बच्चे यहाँ पे ऐसे होंगे जो अभी कुछ दिन बाद jee advanced का पेपर देने वाले हैं और कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो नेक्स्ट ईयर एडवांस का पेपर देंगे। तो बच्चों आपको सबको पता होगा कि एडवांस का पेपर अगर आप क्रैक कर लेते हैं तो आपके आईआईटी के जो दरवाजे हैं वो खुल जाते हैं। लेकिन आपको बच्चों आज मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज बताने वाला हूं, इसकी कट ऑफ। अभी 2023 की एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या जाने वाली है। पेपर देने से पहले बच्चों आप ये जान लीजिए कि आपको कितने मार्क्स लाने जिससे कि आपका आईआईटी बच्चों क्रैक हो जाए, आपका जो jee advanced का पेपर है वो क्रैक हो जाए और आपका आईआईटी का जो सपना है वो पूरा हो जाए। यहाँ पे बच्चे बहुत बड़ी मिस्टेक्स करते हैं कि नेगेटिव मार्किंग बहुत ज़्यादा लेके आते हैं। बच्चों का यहाँ पे रहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन अटेंड करें और पेपर में ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स लाएं, जिसके चक्कर में जो उनके नंबर आते हैं वो भी नहीं आ पाते हैं। अगर मैं यहाँ पे बात करूं कि आपका जो एडवांस का पेपर होता है उसकी बेटा जो मार्क्स होते हैं वो फिक्स नहीं होते हैं। अभी लास्ट ईयर जो अगर 2022 की बात करें तो आपके 360 मार्क्स का पेपर हुए थे, दो पेपर। इससे पहले 500 कुछ नंबर का भी आपका पेपर हुआ है और इससे पहले अगर मैं बात करूं एक बार 520 नंबर का हुआ था और एक बार बच्चों 372 नंबर का भी पेपर हुआ है। तो यहाँ पे फिक्स नहीं होता है। अगर मैं मान के चलूं कि अगर 360 मार्क्स का पेपर आता है 2023 में तो आपको कितने मार्क्स पे आईआईटी मिल जाएगा और ईच सब्जेक्ट की जो कट ऑफ होगी वो कितनी जाएगी, हर कैटेगरी वाइज बताना चाहूंगा बेटा। लास्ट ईयर 2022 में जो पेपर आया था वो काफी हार्ड आया था, ये बात सत्य है। अभी तक के जो एडवांस के पेपर हुए थे 2022 का पेपर काफी ज्यादा हार्ड था। ये किस बात से पता लगा सकते हैं कि इसकी कट ऑफ से। अगर बेटा मैं जनरल की बात करूं, यहाँ पे सभी कैटेगरी की बात करेंगे, जनरल की बात करेंगे बेटा, ईडब्ल्यूएस की बात करेंगे, साथ ही साथ ओबीसी और यहाँ पे एससी एसटी और यहाँ पे बच्चों पीडब्ल्यूडी, ये सारी कैटेगरी जिसमें बच्चे परेशान होते हैं कि सर हमें कितने मार्क्स लाने हैं। अगर बच्चों यहाँ पे मैं 2022 की बात करूं तो ईच सब्जेक्ट में बच्चों जो आपको मार्क्स लाने थे 2022 में, जिससे आपका आईआईटी का जो सपना है वो पूरा हो सके। जनरल की अगर मैं बात करूं तो बेटा ये 5 मार्क्स था, ठीक है ना। अगर आपके इस सब्जेक्ट में 5 मार्क्स नहीं आए तो आपका कितने भी मार्क्स क्यों ना हो तो भी सिलेक्शन नहीं हो सकता। यहां पे ध्यान रखिएगा, EWS का भी बेटा 5 मार्क्स थे और OBC का भी यहाँ पे 5 मार्क्स थे। अगर मैं SC ST की बात करूं तो बेटा ये गया था 3 मार्क्स, मतलब आपके फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ ईच सब्जेक्ट में 3-3 मार्क्स तो होना जरूरी है। और यहाँ पे बेटा यहाँ पे था 3 मार्क्स। ये बेटा 2022 का डेटा बता रहा हूं, 2022 की। और अगर मैं 2022 की कट ऑफ की बात करूं, कट ऑफ किसके लिए, फॉर IIT, कि IIT में जाने के लिए बच्चों को कितने मार्क्स चाहिए थे, तो जनरल में बच्चों अगर मैं बात करूं तो आपके 58 मार्क्स, 58 मार्क्स पे आपका सिलेक्शन हो गया था। लेकिन अगर मैं सेफ की बात करूं, यहां पे सेफ स्कोर, तो यहां पे सेफ स्कोर जो आपका था वो लगभग 70 मार्क्स था। यहां पे अगर मैं बात करूं EWS की तो बच्चों ये लगभग गया था 50 मार्क्स। और अगर मैं सेफ स्कोर की बात करूं, क्योंकि बच्चों आपको पता है कि जो JEE advance में सिलेक्शन होते हैं उसमें टोटल जो सिलेक्शन होते हैं बच्चों के वो लगभग 36,000 सिलेक्शन होते हैं, 36,000 रैंक तक आपके रैंक्स निकलती है। लेकिन बच्चों का सिलेक्शन कहाँ तक होता है, बच्चों को IIT कहाँ तक मिलता है, 16,500 सीटें हैं, ठीक है। और इसके अलावा अगर कुछ मैं बात करूं तो IISER की अगर हम बात करें तो इसे कॉलेजेस में 2-3 हजार सीटें और ज़्यादा बढ़ जाती है। ओके, तो यहाँ पे सेफ स्कोर की अगर मैं बात करूं बच्चों तो 50 मार्क्स तो मिनिमम लाने थे। यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो 65 मार्क्स होने चाहिए। अगर यहाँ पे OBC की बात करें तो OBC का भी लगभग बच्चों 45 टू 50 मार्क्स गया था, 50 मार्क्स, और यहाँ पे सेफ स्कोर था 60 मार्क्स, ठीक है ना, 60 टू 65 मार्क्स। अगर SC ST की बात करें तो बेटा यहाँ पे 28 मार्क्स था और यहाँ पे अगर सेफ की बात करूं तो ये 50 मार्क्स पे आपको IIT मिल रहा था। और इसी तरीके से बेटा 28 मार्क्स PWD के लिए था और यहाँ पे भी अगर सेफ स्कोर की बात करूं तो 40 मार्क्स था। मतलब इन मार्क्स पर आपको IIT definitely मिल रहा था। अब यहां पे बात आती है कि सर 2023 में क्या रहने वाला है एक्सपेक्टेड। यहां पे बच्चों अगर मैं बात करूं लास्ट ईयर जो आपका पेपर था वो काफी टफ था, लेकिन यहां पे जो आपके पेपर आने के चांसेस है वो मॉडरेट है। तो यहां पे ईच सब्जेक्ट, सबसे पहले मैं यहां पे बात करूंगा बच्चों किसकी, ईच सब्जेक्ट की 2023 में। 2023 में हम ईच सब्जेक्ट कितना मान के चले, कि हमारे इतने नंबर आ जाए। ये 23 की बात कर रहे हैं, तो जनरल की अगर मैं बात करूं तो बच्चों यहाँ पे लगभग मेरे हिसाब से 9 मार्क्स हो सकता है, 9 मार्क्स। यहाँ पे EWS की बात करें तो यहाँ पे भी बेटा 9 मार्क्स, और OBC की बात करें तो 8 मार्क्स इस सब्जेक्ट हो सकता है। और अगर SC ST की बात करूं तो बेटा यहाँ पे 5 मार्क्स और PWD का बेटा 3 मार्क्स जा सकता है। मतलब इतने मिनिमम मार्क्स तो आपको लाने पड़ेंगे। अब बच्चे यहाँ पे सोचते हैं कि सर हम ज्यादा से ज्यादा मार्क्स लेके आए, भाई जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं आपको बताना चाहूंगा जो IIT की कट ऑफ जाएगी ना, कट ऑफ फॉर IIT वो कितनी जाने वाली है, यहां पे मैं बताने वाला हूं भाई कि अगर आपका सेफ स्कोर कितना होने वाला है तो भाई 100 मार्क्स। अगर आप 100 मार्क्स लेके आ जाते हैं तो आपको बेटा इजीली IIT मिल जाएगा। अगर आप EWS category से हैं तो बेटा 95 मार्क्स, और अगर आप OBC से हैं तो आपके 90 टू 95 मार्क्स होने चाहिए। अगर SC ST category की बात करूं तो बच्चों 70 मार्क्स, और यहां पे अगर मैं PWD की बात करूं तो 50 मार्क्स जिनके आएंगे उनका सिलेक्शन IIT में हो जाएगा। तो ये बेटा आपके एक्सपेक्टेड कट ऑफ रहने वाली है। 100 से 120 मार्क्स पे बेटा आपको एक अच्छा IIT मिल सकता है किसी भी ब्रांच के साथ। 100 मार्क्स, 95 मार्क्स, 90 टू 95, ये मार्क्स तो आपके टोटल हैं, ठीक है ना। लेकिन मिनिमम आपके करीबन 8 से 9 मार्क्स आपको लाने पड़ेंगे जिससे आप अपनी जो ईच सब्जेक्ट की कट ऑफ है वो क्लियर कर सके। किसी बच्चे के अगर किसी सब्जेक्ट में 0 मार्क्स आए, ठीक है ना, यहां पे बच्चों मैं आपको बता दूं, अगर मेरे केमिस्ट्री में 0 मार्क्स है और मेरे फिजिक्स में, ठीक है ना, 100 मार्क्स है और मेरे मैथ में 50 मार्क्स है, मतलब मेरे 150 मार्क्स होने के बाद भी मेरा सिलेक्शन नहीं होगा। हमें ईच सब्जेक्ट की भी कट ऑफ क्लियर करनी पड़ती है, इसलिए ध्यान रखना अगर किसी सब्जेक्ट में कम मार्क्स आ रहे हैं तो नेगेटिव मार्किंग मत होने देना। 10 मार्क्स, 9 मार्क्स, 8 मार्क्स ये आपका सेफ स्कोर है कि आप इसकी कट ऑफ इस सब्जेक्ट की क्लियर कर लोगे। तो ये बच्चों डेटा अगर आपको अच्छा लगा हो तो मुझे यहां पे कमेंट करके बताइएगा आपके हिसाब से इस साल का जो कट ऑफ जाने वाली है प्रत्येक कैटेगरी में वो क्या जाने वाली है। हमने अगर प्रीवियस ईयर्स की अगर हम बात करें उसके बेसिस पे बच्चों अगर 360 मार्क्स का आपका पेपर होता है तो उसके बेसिस पे आपको इतने मार्क्स लाने पड़ेंगे। आप अगर 100 मार्क्स लेके आ जाते हो किसमें, जनरल में, तो आप कहीं ना कहीं सेफ स्कोर में हो। अगर आप यहाँ पे 95 मार्क्स लेके आ जाते हो EWS में, आप सेफ जोन में हो। अगर आपके 90 टू 95 मार्क्स है OBC में तो सेफ जोन है, 70 मार्क्स SC ST और 50 मार्क्स PWD। अब यहाँ पे बात आती है कि सर अगर हमारे साथ इतने मार्क्स नहीं आ पाए तो क्या हमारी लाइफ खत्म हो जाएगी? नहीं भाई, क्यों खत्म होगी, हम हैं ना आपके पास, हम डाउटनट आपकी हमेशा सपोर्टिंग में हैं। यहाँ पे बेटा मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो बच्चे इस बार आईआईटी का पेपर नहीं दे रहे हैं उनके लिए एक और सुनहरा ऑफर है, आरंभ बैच, सुनहरा अवसर है। यहाँ पे बेटा हम आपको करवा रहे हैं JEE 2024 की शुभारंभ, और ये जो बैच स्टार्ट हुआ है बेटा 26 अप्रैल से नहीं करके हमने यहाँ पे स्टार्ट किया है 4 मई से। तो 4 मई से स्टार्ट हुआ है बेटा, ज्यादा टाइम नहीं हुआ है। इंडिया के टॉप टीचर्स आपको यहाँ पे पढ़ाएंगे जिन्होंने काफी अच्छे रिजल्ट बच्चों के दिए हैं, और इस बार भी बच्चों यही टीचर्स आपको रिजल्ट देंगे एडवांस में। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो ये वही टीचर्स है जो आपको यूट्यूब पर भी पढ़ाते हैं और पेड बैचेस में भी पढ़ाते हैं। अगर यहाँ पे हम बात करें कि इस पेज में हम आपको क्या क्या देने वाले हैं, तो बेटा मुझे बहुत ही खुशी हो रही है बताते हुए कि यहाँ पे आपको सारे के सारे न्यू लेक्चर्स मिलेंगे। साथ ही साथ बच्चों यहाँ पे मैं आपको लाइव क्लास भी मिलेगी एक दिन वीक में, एक दिन आपको मिलेगी फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ की, ठीक है ना। लाइव क्लास होगी आपके डाउट सोल्व करने के लिए, वीक में सिर्फ एक दिन मिलेगी, बाकी के 5 दिन बच्चों आपको रिकॉर्डेड क्लासेस मिलेंगी। कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, ये बेटा लाइव जो है वो एक दिन है वीक में, ओके। यहाँ पे आपके सेशन लिए जाएंगे, काउंसलिंग सेशन, आपको जूम सेमिनार के माध्यम से बताया जाएगा कि JEE आपके लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, आपको JEE में कौन सी ब्रांच लेनी चाहिए, या आपके लिए आईआईटी और एनआईटी क्यों बेस्ट कॉलेज है, ये सारी चीजें आपको बताई जाएगी। कितने पैसे वहां पे आपके लगेंगे, कितने आपको स्कॉलरशिप के माध्यम से फीस माफ हो जाएगी, ये सारी हम काउंसलिंग के माध्यम से आपको बताएंगे। होमवर्क बेटा आपको कंटिन्यूअसली मिलेगा, जिसको हम डीपीपी के नाम से जानते हैं, और साथ ही साथ बच्चों यहाँ पे नोट्स के लिए आपको टीचर स्लाइड दी जाती है, जो मतलब टीचर आपको पेड बैच में पढ़ाएगा वो स्लाइड आपको PDF की फॉर्म के आपको मिल जाएगी। साथ ही साथ बच्चों यहाँ पे प्रैक्टिस क्वेश्चंस करवाए जाएंगे, जैसे ही चैप्टर एंड होगा और आपको यहाँ पे शीट दे दी जाएगी क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के लिए। तो इतना सब कुछ मिल रहा है बच्चों, आपको वो भी पता है, मात्र 10,000 में नहीं, 9,999 फीस है इसकी, लेकिन सिर्फ और सिर्फ बच्चों की खुशी के लिए, बच्चों के कहने पर हमने यहाँ पे इसकी प्राइस रख दी 5,999। लेकिन बच्चों ये जो ऑफर था 26 अप्रैल तक था, लेकिन अगर बच्चों आप हमारा नाम ले लेते हैं या आप इस नंबर पे कॉल करते हैं 01247158250, अगर आप इस नंबर पे कॉल करके बोल देते हैं कि सर ने हमें बोला है, हमारे JK sir ने हमें बताया कि ऑफर बढ़ा दिया गया है, तो आपको 40% का ऑफ मिल जाएगा। आपको आरंभ कूपन कोड लगाना होगा और मात्र 6,000 रुपए में आपको 11th plus 12th JEE level का पूरा पढ़ाया जाएगा इस बैच में।
अगर आपको लगता है कि सर बैच कैसा है, हम किसी तरीके से पता लगाएं, तो बच्चों यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे रखा है जिसमें आप 3 डेज का फ्री ट्रायल ले सकते हैं, 3 दिन तक क्लास देख सकते हैं। अगर आपको बेटर लगता है तो आप डेफिनेटली बेटा उन क्लासेस के बाद हमारे साथ ज्वाइन हो सकते हैं। तो कैसा लगा बच्चों ये सेशन? एडवांस के लिए आप सभी बच्चों को ऑल the best. और ध्यान रखिएगा, अगर बच्चों हम अपने अंदर हमारा जो आत्मविश्वास है वो हमेशा रहेगा तो डेफिनेटली बेटा हमारा सिलेक्शन भी 100% होगा। पहले अपने अंदर कॉन्फिडेंस लेके आइए, पेपर देने जाए तो कॉन्फिडेंस बेटा बहुत ज्यादा होना चाहिए। सिलेक्शन हो या नहीं हो वो अलग बात है, लेकिन बच्चों कॉन्फिडेंस अपने आप रखिएगा, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस नहीं होना चाहिए। ओके बच्चों, तो ध्यान रखिए, एडवांस का पेपर अगर सिलेक्शन होता है तो बिल्कुल बच्चों मिलके सेलिब्रेट करेंगे। और अगर कोई बाई चांस अगर आपको लगता है कि हमें दोबारा से प्रिपरेशन करनी चाहिए तो आरंभ बैच बच्चों आपके साथ है, आइए जुड़िए और दोबारा से बेटा JEE को हम क्रैक करेंगे। तो बाय, टेक केयर, धन्यवाद। कैसा लगा सेशन मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। धन्यवाद।